हेलो एवरीवन, आप सभी का study for UPSC PCS channel में स्वागत है। आज हम Bihar समग्र में अपना नेक्स्ट वीडियो, इससे पहले मैंने Bihar समग्र में modern history का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर दिया था, ये सेकंड पार्ट है, तो उसको आप जाके देख लेना। इससे पहले हमने क्या सब पढ़ लिया है, काफ़ी कुछ हमने इससे पहले कंप्लीट कर लिया है modern history में। और आज हम पढ़ेंगे bihar में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद और इससे आगे के जो bihar का इतिहास है, आधुनिक इतिहास, उसको पढ़ेंगे। प्राचीन भारत, bihar का, bihar का एंशियंट और मिडेवल, ये दोनों कंप्लीट करवा दिया है मैंने Bihar समग्र से, जो kbc nano की बुक आती है। अगर किसी को bpsc के लिए साइंस का एमसीक्यू देखना हो घटना चक्र से, तो मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं, जाके देखना, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर, bihar में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद। क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के प्रथम चरण। bihar में क्रांतिकारी विचारधारा के आरंभिक नेताओं में डॉक्टर ज्ञानेंद्रनाथ, केदारनाथ बनर्जी और बाबाजी ठाकुर दास थे। इन तीनों के नाम ही सबसे पहले इंपॉर्टेंट हो गए। bpsc में नाम आधारित बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं history में, उसमें भी ई ऑप्शन जो देता है ना, वो नाम में कन्फ्यूजन होता है उससे, तो इसलिए नाम पर ज़्यादा फोकस करना। 1906 में बाबाजी ठाकुर दास ने पटना में रामकृष्ण सोसाइटी की स्थापना की। मदरलैंड नामक क्रांतिकारी विचारों वाला समाचार पत्र का प्रकाशन आरंभ किया। 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर के बदनाम जज किंग्सफोर्ड को मारने का खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चंद चाकी द्वारा किया गया प्रयास था, लेकिन गलती से इस बम कांड में वकील प्रिंगल केनेडी की पत्नी और बेटी मारी गई थी। तो खुदीराम बोस को उसके बाद फा-, फांसी हो गई थी। बहुत ही कम उम्र में इनको फांसी हुई थी। मुजफ्फरपुर बम कांड करने के बाद खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चंद्र चाकी रातों रात वहां से भाग गए, लेकिन अगले दिन पूसा रोड स्टेशन के नज़दीक खुदीराम बोस गिरफ्तार कर लिए गए और 11 अगस्त 1908 को फांसी पर लटका दिया गया। प्रफुल्ल चाकी ने 2 मई 1908 को पुलिस से मुठभेड़ होने के कारण स्वयं को गोली मार ली। खुदीराम बोस युगांतर नामक एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन से जुड़े हुए थे। bihar में कांग्रेस का पहला अधिवेशन 1912 ईस्वी में बांकीपुर पटना में हुआ, जिसकी अध्यक्षता आर एन मधोलकर ने किया था। तो ये क्वेश्चन पिछले साल ही शायद पूछा था। 1913 में सचिन नाथ सान्याल ने पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा स्थापित की। उस समय पटना का बीएन कॉलेज क्रांतिकारी विचारधारा का केंद्र बन गया था। पूर्णिया जिला स्कूल से आए श्री अतुल चंद मजुमदार को भारतीय रक्षा कानून के अंतर्गत गिरफ्तार किया गया था। नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, अभी भी जो एनएसए लगाया जाता है वो वही वाला कानून है।
सुधीर कुमार, प्रफुल्ल कुमार विश्वास, श्याम नारायण झा, शिव कुमार सिन्हा, बीएन कॉलेज के प्राध्यापक नृपेंद्र नाथ बसु को भी संदिग्ध व्यक्ति सरकार समझती थी। क्रांतिकारियों में क्रांतिकारी क्या थे? ये हिंसा के माध्यम से देश को स्वतंत्रता दिलाना चाहते थे। ढाका अनुशीलन समिति के कुछ सदस्य भागलपुर में सक्रिय थे। इनमें रेवती नाग सर प्रमुख थे। ढाका अनुशीलन समिति के सदस्य यदुनाथ सरकार ने बक्सर में युवा क्रांतिकारियों को प्रशिक्षण देने का उपाय किया था। अमेरिका में उस समय सक्रिय क्रांतिकारी श्यामजी कृष्ण वर्मा ने से प्रभावित स्वामी सत्यदेव ने भी bihar में क्रांतिकारी विचारधारा के प्रयास, प्रसार का प्रयास किया था। स्वामी सत्यदेव एक प्रगतिशील विचार वाले कट्टर आर्य समाजी थे। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? आर्य समाज की स्थापना किसने की थी बताओ जरा मुझे। अगला है कि भागलपुर में अनाथ बसु चौधरी, अनाथ बंधु चौधरी नाम है सारी, नामक एक बंगाली नौजवान को भारत रक्षा कानून की धारा बारह क के अंतर्गत दिसंबर 1918 में गिरफ्तार कर लिया गया। रविन्द्रनाथ ठाकुर ने उनकी गिरफ्तारी पर विरोध प्रकट किया था। अगला है कि क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का द्वितीय चरण। ब्रिटिश सरकार के दमन चक्र और सहयोग आंदोलन को समाप्त कर देने से युवा वर्ग में असंतोष भर गया, जिसके फलस्वरूप क्रांतिकारी राष्ट्रवाद पुनः जोर पकड़ने लग गया। पहला चरण जो आता है ना क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का, वो आता है 1906 के आसपास से, जब बंगाल का विभाजन होता है, ठीक, स्वदेशी आंदोलन जब चलता है तो उस समय के आसपास पहला क्रांतिकारी चरण आता है। दूसरा आता है जब असहयोग आंदोलन को गांधी जी बंद कर देते हैं, ठीक, असहयोग आंदोलन जो था उसको बंद कर देते, क्यों? चौरी चौरा कांड जो हुआ था उसके बाद उसको बंद कर देते हैं गांधी जी का एक। तो अब अहिंसा और इन सब चीज़ों से विश्वास उठ जाता है लोगों का सत्याग्रह से, तो नौजवान जो थे उन्होंने हिंसा का राह पकड़ लिया था, तो दूसरा चरण तब शुरू होता है। bihar में 1924 के बाद के वर्षों में क्रांतिकारी गतिविधियों ने जोर पकड़ा। कुछ वर्ष पूर्व की क्रांतिकारी लहर की तरह इस समय भागलपुर इसका महत्वपूर्ण केंद्र बन गया। 19 जनवरी 1927 को श्री सचिन बख्शी को bihar की यात्रा करते समय भागलपुर में क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होने के अभियोग में गिरफ्तार कर लिया गया। 9 नवंबर 1928 को दरभंगा समस्तीपुर जिला अंतर्गत दलसिंह सराय में एक डकैती हुई। सरकार के दृष्टि से यह राजनीतिक डकैती थी। 7 जून उन्नीस सौ उनतीस को चंपारण जिला के मौलानिया नामक स्थान में डकैती हुई थी। bihar में क्रांतिकारी आंदोलन के एक सर्वप्रमुख ने, सर्वप्रमुख नेता योगेंद्र शुक्ल को पुलिस मौलानिया डकैती का मुख्य फरार आरोपी समझती थी। तो मौलानिया डकैती से कौन संबंधित थे? योगेंद्र शुक्ल। श्री शुक्ल सारण पुलिस द्वारा 11 जून 1930 को गिरफ्तार कर लिए गए। योगेंद्र शुक्ल पर तिरहुत षड्यंत्र केस के नाम से मुकदमा चलाया गया।
असेंबली बम कांड, तो ये क्या पूछ सकता है कि तिरहुत षड्यंत्र के, के मुख्य अभियुक्त कौन थे? तो योगेंद्र शुक्ल जी। असेंबली बम का बम कांड उन्नीस सौ उनतीस के बाद पटना में भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त के चित्र एवं इश्तेहार की प्रतियां बिकी। इसके लेखक प्रोफेसर ज्ञान साहा थे। प्रोफेसर ज्ञान साहा। ब्रिटिश सरकार ज्ञान साहा को अतिवादी विचारधारा का क्रांतिकारी समझती थी। प्रोफेसर साहा पटना क्रांतिकारी पार्टी के नेता मनिंद्र नारायण राय और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के पंजाब शाखा के नेता श्री जयचंद विद्या अलंकर के साथ घनिष्ठ रूप से संबंध थे। कौन? मनिंद्र नाथ राय के साथ संबंध थे ज्ञान साहा और श्री जयचंद विद्या अलंकर के साथ प्रोफेसर साहा जो थे। Bihar नौजवान सम्मेलन मुंगेर में 12 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को हुआ। Bihar नौजवान सम्मेलन सुभाष चंद्र बोस की अनुपस्थिति में पंडित प्रजापति मिश्र ने इसकी अध्यक्षता की थी। कौन करने वाले थे? बोस बाबू करने वाले थे अध्यक्षता, लेकिन वो अनुपस्थित थे तो प्रजापति मिश्र ने किया था। Bihar में 1930 में अनेक क्रांतिकारी युवा एच एस आर ए के सदस्य के रूप में काम कर रहे थे। H S R A Hindustan Socialist Republican Association. इससे पहले क्या था? H R A Hindustan Republican Association, जिसमें रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां ये वगैरह थे। भगत सिंह वगैरह ने एच एस आर ए का गठन किया था। जब काकोरी के बाद एच आर ए खत्म हो गया था, लोगों को फांसियाँ हो गई थी और वो हो गए थे, तब एच एस आर ए बनाया था इन्होंने। एच एस आर ए का महत्वपूर्ण केंद्र छपरा और पटना में था। छपरा केंद्र के नेता रामदेनी रामदेनी सिंह हाजीपुर स्टेशन पर डाका का डाक का थैला लूटने का प्रयास किया था इन्होंने। इसमें रामदीन सिंह को फांसी दी गई, सजा दी गई थी। रामदेनी सिंह को डाक का थैला बस लूटने के कारण फांसी की सजा हुई थी। 1906 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा पटना Bihar छात्र सम्मेलन का आयोजन किया गया। 1906 में किया गया। एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को Bihar से उड़ीसा को अलग कर दिया गया। 1936 में उड़ीसा अलग हो गया Bihar से। वरिंद्र कुमार घोष ने स्वदेशी आंदोलन के प्रचार के लिए देवघर में गोल्डन लीग की स्थापना की थी। गोल्डन लीग की। बंगाल विभाजन के विरोध में चलाए गए स्वदेशी आंदोलन के दौरान जमशेदपुर में Tata iron and steel company ने सरकारी और विदेशी सहायता लेने से इनकार कर दिया था। टाटा का जो कंपनी था उसने सरकारी और विदेशी सहायता दोनों लेना मना कर दिया था उसने स्वदेशी आंदोलन के दौरान। 28 जून 1931 को पटना बम कांड हजारीलाल और प्रकाश उर्फ सूर्यनाथ चौबे द्वारा किया गया था। 9 नवंबर 1932 को लाहौर षड्यंत्र के सरकारी गवाह फणींद्रनाथ घोष को बेतिया में छुरा मारकर हत्या कर दी गई थी। लाहौर षड्यंत्र में इन्होंने गवाह दिया था किनके विरुद्ध? भगत सिंह सबके विरुद्ध इन्होंने गवाह दिया था, तो इनकी हत्या कर दी गई थी। इस हत्या के लिए बैकुंठ शुक्ल को 4 अप्रैल 1933 को फांसी दे गई दी गई थी। तो फणींद्रनाथ घोष जो थे इनकी, इनको मार दिया गया था बैकुंठ शुक्ल के द्वारा। क्यों? क्योंकि फणीन्द्रनाथ घोष सरकारी गवाह बन गए थे। अगला है खिलाफत आंदोलन और bihar. खिलाफत आंदोलन के दौरान bihar की क्या दशा थी, उस पर अब है। प्रथम विश्व युद्ध के समाप्ति के बाद ब्रिटेन एवं तुर्की के बीच होने वाले सेवर्स की संधि से तुर्की के सुल्तान के समस्त अधिकार छीन लिए गए। विश्व भर के मुसलमान तुर्की के सुल्तान को अपना खलीफा मानते थे। इस कारण से भारतीय मुसलमान भी ब्रिटिश से नफरत करने लगे और इस मौके को हिंदू मुस्लिम एकता के लिए उपयुक्त समझा गया। 9 नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को दिल्ली में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का अधिवेशन हुआ और इसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की थी। अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी की अध्यक्षता किसने की थी? 24 नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस की इसकी बैठक हुई थी, गांधी जी ने की थी। डेट भी याद रखना पूछता है। 20 जून उन्नीस सौ बीस को इलाहाबाद में हिंदू मुस्लिम की संयुक्त बैठक में असहयोग के अस्त्र को अपनाए जाने का निर्णय लिया गया। इस एक्ट के विरुद्ध bihar में आंदोलन फरवरी उन्नीस सौ उन्नीस के अंतिम दिनों में शुरू हुआ और मार्च आते आते पटना, मुंगेर, गया, मुजफ्फरपुर, छपरा, भागलपुर में विरोध प्रकट करने हेतु अनेक सभाएं होने लगी। 6 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को पटना में विनम्रता तथा उपासना दिवस के रूप में मनाया गया। इसी दिन पटना में हसन इमाम के नेतृत्व में विशाल जुलूस निकाला गया। तो पूछेगा क्वेश्चन कि विनम्रता तथा उपासना दिवस किस आंदोलन के दौरान मनाया गया था? तो खिलाफत आंदोलन के दौरान। bihar में खिलाफत आंदोलन के नेताओं के आमंत्रण पर मौलाना शौकत अली यहाँ पर आए थे। मौलाना शौकत अली आए। पटना में 24-25 अप्रैल उन्नीस सौ बीस को सभाएं हुई। इसे मौलाना शौकत अली ने खिलाफत की समस्या के समाधान हेतु अपना सर्वस्व बलिदान करने का आह्वान किया था। 15 और 16 मई उन्नीस सौ उन्नीस को फुलवारी शरीफ में मुस्लिम उलेमाओं का सम्मेलन हुआ, जिसे ब्रिटिश सरकार को असहयोग करने का प्रस्ताव पारित हुआ। 1 अगस्त को पटना में आयोजित सभा नूरुल हसन ने प्रांतीय विधायिका से त्यागपत्र दे दिया। असहयोग आंदोलन और bihar, असहयोग शुरू होगा खिलाफत के ठीक बाद। सितंबर 1920 में कांग्रेस का विशेष अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, जिसमें गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव रखा, जिसे सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। bihar में इस आंदोलन से जुड़े व्यक्तियों में कौन-कौन थे? मजरूल हक, राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद, मोहम्मद शफी। सबके नाम याद रखना। bihar में असहयोग आंदोलन से जुड़े हुए लोग कौन-कौन थे? मजरूल हक, इनका नाम बहुत बार आएगा, राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद और मोहम्मद शफी। थोड़ा सा ब्लर है ये। सुप्रसिद्ध साहित्यकार राहुल सांकृत्यायन असहयोग आंदोलन के दौरान छपरा में सक्रिय थे। राहुल सांकृत्यायन, इन्होंने history पर ही बहुत सारी किताब लिखी है। मजरूल हक ने पटना के दीघा में खैरू मियाँ द्वारा दान में दिए गए जमीन पर मदाकत आश्रम स्थापित किया था। कौन सा? मदाकत आश्रम, जिसमें यहाँ के छात्रों द्वारा चरखा बनाने का काम आरंभ हुआ था। मदाकत आश्रम कहाँ पर स्थापित किया गया था? पटना में।
दिसंबर 1920 में अपनी अल्पकालिक यात्रा के क्रम में गांधी जी के प्रभाव स्वरूप कुछ राष्ट्रीय स्कूल खोले गए तथा bihar में एक विद्यापीठ का गठन का निर्माण किया गया। bihar में विद्यापीठ 1920 में जब गांधी जी आए तब स्थापित किया गया। राष्ट्रीय महाविद्यालय के प्रांगण में bihar विद्यापीठ का उद्घाटन 6 फरवरी 1921 ईस्वी को गांधी जी द्वारा किया गया। 6 फरवरी 1921 को मजरूल हक इसके कुलाधिपति और ब्रजकिशोर प्रसाद कुलपति बने थे। मजरूल हक जी फिर से आ गए, ये कुलाधिपति बने और ब्रजकिशोर प्रसाद कुलपति बने bihar विद्यापीठ का, जिसकी स्थापना 6 फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को हुई थी। 30 सितंबर 1921 को मजरूल हक ने सदाकत आश्रम से द मदरलैंड नामक पत्रिका अखबार निकालना प्रारंभ किया था, द मदरलैंड, जिसका उद्देश्य राष्ट्रीय भावना का प्रसार और सहयोग कार्यक्रम का प्रसार और हिंदू मुस्लिम एकता का उपदेश देना था। अगर रिवीजन करने का समय आए तो उन्नीस सौ सत्तावन के बाद, 1957 के बाद से लेकर 1947 तक इसको रिवाइज जरूर करना। इसी से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, PCS हो चाहे UPSC हो। 16 अगस्त 1921 को अखिल भारतीय कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक पटना के सदाकत आश्रम में हुई। गांधी जी के अतिरिक्त उसमें मोतीलाल नेहरू, ये कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक हुई है, कहाँ? पटना के सदाकत आश्रम में। कौन कौन शामिल हुए? गांधी जी के, गांधी जी हुए, मोतीलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, मौलाना अबुल, मौलाना मोहम्मद अली, जमुनालाल बजाज उपस्थित थे। इस बैठक में 11 प्रस्ताव स्वीकृत हुए। इनमें सबसे महत्वपूर्ण था विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार। 27 नवंबर उन्नीस सौ इक्कीस को bihar प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने कौमी सेवक दल की स्थापना की। इसका सर्वप्रमुख कार्य प्रांत में शांति बनाए रखना था। चंपारण में असहयोग आंदोलन के दौरान गिरफ्तार किए गए प्रमुख नेता थे, इन सब के नाम याद कर लो। चंपारण में असहयोग के दौरान ये गिरफ्तार हुए थे विपिन बिहारी वर्मा, शिवधारी पांडे, गणेश प्रसाद साहू, रामदयाल साहू, रामदास प्रसाद, हरवंश सहाय और जय नारायण प्रसाद। 22 दिसंबर उन्नीस सौ इक्कीस को प्रिंस ऑफ वेल्स का पटना आगमन हुआ। ये वेल्स जगह, वहाँ के प्रिंस जो है वो पटना आए। वेल्स जगह है ब्रिटेन के द्वीप पर। उनको सर्वत्र काला झंडा दिखाया गया। उस दिन शहर में हड़ताल मनाई गई। जब असहयोग आंदोलन जोर पकड़ रहा था उसी समय 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड से क्षुब्ध होकर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया। चौरी चौरा में क्या हुआ था पता ही है, यूपी में ये जगह है और यहाँ पर कुछ पुलिस वालों को लोगों ने जिंदा जला दिया था। पुलिस वालों ने लाठी चलाई थी आंदोलनकारियों पर, तो लोगों ने थाने में आग लगाकर उनको जिंदा जला दिया था। तो गांधी जी चूँकि अहिंसक अहिंसा के समर्थक थे, इसलिए उन्होंने पूरा आंदोलन बंद कर दिया था। इस आंदोलन का सबसे व्यापक प्रभाव कहाँ कहाँ पर पड़ा? असहयोग आंदोलन का मुजफ्फरपुर, शाहबाद जिला में देखा गया। पटना इसका मुख्य केंद्र था, तो पटना, मुजफ्फरपुर, शाहबाद, छपरा और भागलपुर, मुंगेर, इन सब में भी पड़ा। इसके साथ ही गया, आगरा, मुंगेर, किशनगंज, पूर्णिया भी इससे प्रभावित हुआ। अगला है असहयोग के अनेक कारण थे। असहयोग आंदोलन का क्या कारण था, क्यों मन, उसको असहयोग आंदोलन चलाया गया था? तो रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, हंटर कमेटी की रिपोर्ट, भारतीयों द्वारा स्वराज की मांग आदि। खिलाफत आंदोलन का bihar में व्यापक प्रभाव पड़ा था। अगला है स्वराज पार्टी। स्वराज पार्टी इसका गठन क्यों हुआ? तो जब गांधी जी ने 1921 में असहयोग आंदोलन चलाया और फिर 1922 में जब आंदोलन अपने चरम पर था तो 1922 में उन्होंने इसको स्थगित कर दिया। तो कांग्रेस में दो खेमा बन गया, एक सुधारवादी, एक उसी ढर्रे पर चलने वाले जिसको रूढ़िवादी कहा जाता है। सुधारवादी तो जो थे वो चाहते थे कि पार्टी बनाए जाए एक जो इलेक्शन लड़े और सदन के अंदर से हम विरोध करें। इसमें ये इन्हीं लोगों ने स्वराज पार्टी बनाई, स्वराज पार्टी बनाई कि हम अब इलेक्शन लड़ेंगे, हम जाएंगे सदन के भीतर और वहाँ पर विरोध प्रकट करेंगे। जबकि कुछ जो थे वो सिर्फ और सिर्फ सदन के बाहर विरोध के समर्थक थे, जिसमें थे सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू, गांधी जी ये। और जबकि जो स्वराज पार्टी के संस्थापक हैं मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, ये थे कि हम पार्टी बनाकर चुनाव लड़ेंगे। ये गांधी जी से मोहभंग के कारण हुआ था। बाद में फिर विलय भी हो गया था इसका कांग्रेस पार्टी में ही। कांग्रेस का 1922 में वार्षिक अधिवेशन गया के तेनई नामक गांव पर देशबंधु चितरंजन दास की अध्यक्षता में हुआ था, जिसमें सबसे प्रमुख सवाल विधान परिषद में प्रवेश का था। देशबंधु ने अपने अध्यक्षीय भाषण में इसका प्रबल समर्थन किया, लेकिन अधिकांश सदस्य विधायिका के बाहर बहिष्कार के पक्ष में थे। निर्णय बहिष्कार के पक्ष में ही हुआ। बहिष्कार के निर्णय से क्षुब्ध होकर फरवरी 1923 में चितरंजन दास, जिसको सी आर दास और मोतीलाल नेहरू इलाहाबाद में स्वराज पार्टी की स्थापना की। इन्होंने देखा कि कांग्रेस हमारी बात नहीं बन पाई, तो इन्होंने 1923 में इलाहाबाद में स्वराज पार्टी बना ली अपनी। इस दल का bihar में कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन इसके समर्थकों की एक सभा 26 फरवरी 1923 को पटना में हुई थी। bihar में स्वराज पार्टी का अध्यक्ष श्री नारायण प्रसाद, बहुत इंपॉर्टेंट, और सचिव अब्दुल बारी को चुना गया। अब्दुल बारी जी जो थे उनको सचिव चुना गया और श्री नारायण प्रसाद को अध्यक्ष चुना गया। bihar में श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में 1923 में स्वराज दल की शाखा का गठन किया गया था।
Bihar में साइमन कमीशन का बहिष्कार। भारत शासन अधिनियम 1919, साइमन कमीशन कब आएगा? 1927 में आया था। क्यों आया था? 1919 का जो एक्ट है इसमें बोला गया था हम 10 वर्षों बाद फिर से हम भारत का एक बार अध्ययन करेंगे और बताएंगे कि क्या-क्या सुधार करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो चौकी आना था इसको उन्नीस सौ उनतीस में, लेकिन ब्रिटेन में एक इलेक्शन होने वाला था और पार्टी बदल जानी थी वहाँ सत्ता में, इसलिए 1927 में दो साल पहले ही आ गए थे वो भारत में। साइमन कमीशन भारत का क्या-क्या सुधार होना चाहिए इसका अध्ययन करने के लिए। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में यह व्यवस्था की गई कि अगले 10 वर्षों में एक वैधानिक आयोग इस अधिनियम की समीक्षा की जाएगी, उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम की। इस परिप्रेक्ष्य में 8 नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को सर जॉन साइमन के नेतृत्व में 7 सदस्यों वाले आयोग की स्थापना की गई। इस आयोग में किसी भी भारतीय को सम्मिलित नहीं किया, मतलब हमारा देश लेकिन उसके संवैधानिक विकास का अध्ययन हम भारतीय नहीं कर सकते हैं, जिसके कारण भारत में इस कमीशन का तीव्र विरोध हुआ कि हमें भी शामिल किया जाए। यह आयोग 1928 से भारत आया, जहाँ जहाँ गया काले झंडे से और साइमन वापस जाओ नारे से इसका स्वागत किया गया था। Bihar में साइमन कमीशन के बहिष्कार के लिए 9 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को अनुग्रह नारायण सिन्हा की अध्यक्षता में Bihar प्रांतीय सम्मेलन पटना में हुआ। साइमन कमीशन के विरोध में किनके अध्यक्षता में हुआ? तो अनुग्रह नारायण सिंह के सिन्हा जो है उनकी अध्यक्षता में हुआ। लेकिन 12 दिसंबर 1928 को साइमन कमीशन पटना आया। सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा हिंदुस्तान स्टैंडर्ड नामक मासिक पत्रिका का प्रकाशन किया गया सच्चिदानंद सिन्हा जी द्वारा। वाई सोशलिज्म जयप्रकाश नारायण द्वारा लिखा गया है। जयप्रकाश नारायण सोशलिस्ट नेता थे, समाजवादी नेता थे, तो उनका किताब का क्या नाम क्या है? वाई सोशलिज्म, सोशलिज्म क्यों। 1920 में राजेंद्र प्रसाद जी की अध्यक्षता में प्रांतीय राजनीतिक सम्मेलन की बैठक भागलपुर में हुई, जिसमें असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव का समर्थन किया गया। ये फैक्ट्स दिए हुए हैं। सत्याग्रह इन चंपारण के लेखक कौन है इस किताब के? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सत्याग्रह इन चंपारण। और सहयोग आंदोलन के समय ही श्री राजेंद्र प्रसाद ने अपनी वकालत छोड़ दी थी। 1918 में अंग्रेज सरकार ने मुजफ्फरपुर के रत्नाकर प्रेस से मुद्रित माँ की पुकार तथा 12 जुलाई 1919 को प्रकाशित कविता खूनी कफन को जब्त कर लिया था। 1918 में Bihar में राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान Bihar राष्ट्रीय महाविद्यालय की स्थापना 5 जनवरी 1921 ईस्वी को हुई, जिसका उद्घाटन गांधी जी ने 6 फरवरी 1921 को किया। तो Bihar राष्ट्रीय महाविद्यालय की स्थापना कब हुई? 1921 में, यानी कि असहयोग आंदोलन के दौरान हुई थी और गांधी जी ने इन, इसका उद्घाटन किया था। राष्ट्रीय महाविद्यालय का प्राचार्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था।
6 फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को गांधी जी ने bihar विद्यापीठ का उद्घाटन किया, जिसके महासचिव कौन थे? मजरूल हक जी थे। bihar कौमी सेवक दल का गठन 27 नवंबर उन्नीस सौ इक्कीस को bihar प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के द्वारा किया गया था, bihar कौमी सेवक दल का उन्नीस सौ इक्कीस में। यानी कि दो आंदोलन जो है, खिलाफत और असहयोग, इस दौरान bihar में बहुत कुछ स्थापित हुआ। ठीक है, ये पढ़ लिया। मनो मनोरंजन प्रसाद सिंह लिखित भोजपुरी में फिरंगिया और सुयस लिखित लुटेरा छपरा के कलना प्रेस में छपी। फिरंगिया के लेखक कौन है? मनोरंजन प्रसाद सिंह। मनोरंजन जी ने फिरंगिया लिखा और सुयस जी ने लुटेरा लिखा। असहयोग आंदोलन के दौरान ही दोनों पुस्तिकाएं संपूर्ण तिरहुत मंडल में वितरित की गई थी। Bihari student conference, Bihari student conference का सोलह सोलहवां अधिवेशन अक्टूबर 1921 में श्रीमती सरला देवी की अध्यक्षता में हजारीबाग में संपन्न हुआ था, जो अभी झारखंड में है। असहयोग आंदोलन के दौरान फुलवारी शरीफ में मौलाना सज्जाद द्वारा, एक मिनट रुक जाओ, इसका नाम मैं पढ़ता हूँ। तो इसका नाम है इमारत सरिया। क्या नाम है? इमारत सब सरिया नामक संस्था का गठन हुआ था। और सहयोग आंदोलन के दौरान भागलपुर में झंडा कांड हुआ था। तो मौलाना सज्जाद द्वारा क्या था? इमारत सरिया नामक संस्था का गठन हुआ था। और झंडा कांड मुजफ्फर भागलपुर में हुआ था। झंडा कांड भागलपुर में हुआ था असहयोग आंदोलन के दौरान। 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को bihar में राजनीतिक पीड़ित दिवस मनाया गया था, राजनीतिक पीड़ित दिवस। अगला है सविनय अवज्ञा आंदोलन और bihar. जो मुख्य मुख्य आंदोलन आंदोलन है ना, जैसे स्वदेशी है, ठीक है, उसके बाद से कौन सा है? खिलाफत, खिलाफत बीच में एक छूट गया होम रूल 1916-15, दो होम रूल थे। खिलाफत के बाद असहयोग, असहयोग के बाद कौन सा हो गया? सविनय अवज्ञा 1930 ईस्वी। इसके बाद मुख्य रूप से कौन सा होगा? तो भारत छोड़ो। इन आंदोलनों से संबंधित जो bihar के फैक्ट हैं उन्हीं से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और फिर भारत छोड़ो के बाद जब बचता है कि भारत को आज़ादी जब मिली ना, तो Cripps mission, cabinet mission, Wavell plan, ये सब अलग अलग जो हैं इनसे संबंधित, और फिर आईएनए, इंडियन नेशनल आर्मी। ठीक है, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन और bihar. सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पारित हुआ था। 26 जनवरी उन्नीस सौ तीस को संपूर्ण bihar में स्वाधीनता दिवस पूरे उत्साह से मनाया गया था 1930 ईस्वी में। 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने साबरमती आश्रम से अपने 78 स्वयंसेवकों के साथ दांडी यात्रा की शुरुआत की, जो 24 दिनों बाद 5 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचकर नमक कानून तोड़ने के साथ समाप्त हुई। ये 2021 ईस्वी का क्वेश्चन है।
बीस ईस्वी वाला का कितने दिन तक गांधी जी की यात्रा चली थी? तो चौबीस दिन तक आंसर में था। इस दिन गांधी जी ने छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस को देश भर में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का ऐलान किया था। गांधी जी के दांडी मार्च में अठहत्तर स्वयंसेवकों में bihar के एकमात्र प्रतिनिधि गिरिवरद गिरिवरधारी गिरिवरधारी bihar के कौन थे? उनके अठहत्तर प्रतिनिधियों में गिरिवरधारी चौधरी जी शामिल थे। bihar में सविनय अवज्ञा आंदोलन सर्वप्रथम पंद्रह अप्रैल को चंपारण में और सारण जिलों में नमकीन मिट्टी से नमक बनाकर आरंभ किया गया। तो गिरिवर गिरिवरधारी चौधरी जी अठहत्तर स्वयं को सेवकों में गांधी जी के साथ शामिल थे। और bihar में कहाँ पर किया गया? चंपारण में और सारण में, छपरा जिला, छपरा जो है। सविनय अवज्ञा आंदोलन के कार्यक्रम, नमक कानून का उल्लंघन, मतलब क्या क्या करना था उसमें, करबंदी आंदोलन, कर नहीं देना, महिलाओं द्वारा शराब, अफीम और विदेशी कपड़ा की दुकान पर धरना दिया गया, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, सरकारी सेवाओं, अदालतों, शिक्षा केंद्र, उपाधियों का बहिष्कार, सरकार से मतलब कोई मतलब नहीं हमें। सारण जिला में वरेजा और गोरिया कोठा कोठी को नमक कानून भंग करने के लिए चुना गया। ये दो जगह थे सारण जिला में, बरेजा और गोरिया कोठी। सारण जिले में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? याद कर लेना सबका नाम, श्री नारायण प्रसाद सिंह, भरत मिश्र, गिरीश तिवारी और बबन सिंह। bihar में नमक सत्याग्रह का प्रसार मुजफ्फरपुर, पटना, शाहबाद आदि क्षेत्रों में भी हुआ। मुजफ्फरपुर में सत्याग्रह का नेतृत्व रामदयालु सिंह, जनकधारी प्रसाद, ठाकुर ठाकुर रामनंदन सिंह ने किया था। रामनंदन सिंह जी हैं ये, किताब थोड़ा सा मुड़ गया था यहाँ। पटना में 16 अप्रैल 1930 को नमक सत्याग्रह शुरू हुआ। यहाँ यहाँ पर नरवास पिंड नामक स्थान को नमक कानून भंग करने के लिए चुना गया। कौन सा? नरवास पिंड पटना में। पटना में इस आंदोलन का नेतृत्व जगत नारायण लाल ने किया था। नमक कानून का नेतृत्व पटना में किसने किया था? जगत नारायण लाल ने किया था। अगला है कि नरवास पिंड आंदोलन क्या था? नरवास पिंड आंदोलन, नरवास पिंड नामक स्थान पटना जिला में है जिसे नमक कानून भंग करने के लिए चुना गया था। यह सविनय अवज्ञा आंदोलन के दिन से चर्चित था। पटना में 16 से 21 अप्रैल उन्नीस सौ तीस के बीच नरवास पिंड चलो का नारा गूंजता गूंजा करता था। यहाँ के लोगों ने महात्मा गांधी का आह्वान पर नमक सत्याग्रह चलाए चलाते रहने का दृढ़ संकल्प किया और पुलिस के जुल्म के आगे कभी झुके नहीं। तो नरवास पिंड आंदोलन कहाँ था? नमक कानून से संबंधित था। सत्याग्रह पटना में हुआ था। 16 अप्रैल उन्नीस सौ तीस को सर्चलाइट के मैनेजर, सर्चलाइट पत्रिका थी, के मैनेजर और पटना कमेटी के सचिव अंबिका कांत सिंह के नेतृत्व में लोगों का एक जत्था पटना के नरवास पिंड नामक स्थान की ओर बढ़ा। अंबिका कांत सिंह।
कानून भंग करने के लिए चला, परंतु पुलिस द्वारा रास्ते में रोककर कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। इसी बीच दूसरी तरफ से कुछ जत्थे नरवास पिंड पहुंच गए और नमक बनाकर नमक कानून को भंग किया। इस नमक आंदोलन में bihar के अन्य प्रमुख नेताओं ने भाग लिया, जिससे प्रमुख थे श्री प्रोफेसर अब्दुल बारी, राजेंद्र प्रसाद, आचार्य जे बी कृपलानी। इन तीनों के नाम तो सुना ही होगा, ये तीनों भी शामिल थे इसमें। पटना में अंबिका कांत सिंह और जसूलाल गुप्ता को गिरफ्तार कर बांकीपुर जेल भेज दिया गया था। ये पूछ चुका है कि आ, किस जेल में भेजा गया था इनको, बांकीपुर जेल। दरभंगा जिले में श्री सत्यनारायण सिंह के नेतृत्व में 17 अप्रैल 1930 को नमक कानून भंग किया गया। सत्यनारायण सिंह और रामनंदन मिश्र को दरभंगा में गिरफ्तार किया गया था। मुंगेर जिला में श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में तेईस अप्रैल उन्नीस सौ तेईस तीस को गोगरी में नमक कानून को भंग किया गया। कौन सी जगह पर भंग किया गया? तो यहाँ पर गोगरी में। श्री कृष्ण सिंह को अगला है श्री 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 कृष्ण सिंह को बेंगलुरु बेगूसराय में गिरफ्तार कर हजारीबाग जेल भेज दिया गया। नंद कुमार सिंह को के नेतृत्व में 20 अप्रैल को लखीसराय के निकट राजौन ग्राम में नमक बनाया गया। 22 अप्रैल उन्नीस सौ तीस को बरहिया में तेजी सिंह के मंदिर में नमक बनाने का केंद्र खोला गया। तेजा सिंह के मंदिर में, तेजा सिंह नाम है यहाँ। शाह मोहम्मद जुबैर और नेमधारी सिंह के नेतृत्व में बरहिया में नमक कानून को भंग किया गया। थोड़ा सा ब्लर हो गया इसलिए दिक्कत हो रही है। भागलपुर के बिहपुर थाना में गौरीपुर गांव में महादेव शरीफ और दीप नारायण अग्रवाल के नेतृत्व में 20 अप्रैल को नमक कानून भंग किया गया। bihar में सर्वप्रथम राष्ट्रीय नेता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 5 जुलाई 1930 को छपरा में गिरफ्तार कर हजारीबाग जेल भेज दिया गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्यक्रम करबंदी आंदोलन था, कर नहीं देने का। bihar में चौकीदारी करबंदी अभियान शुरू किया गया। ये bpsc का क्वेश्चन है कि bihar में चौकीदारी करबंदी अभियान किस आंदोलन के दौरान शुरू किया गया था, तो सविनय अवज्ञा। सारण, चंपारण, शाहबाद, पूर्णिया, मुंगेर, पटना आदि अन्य जिलों के लोगों ने भी चौकीदारी कर देना बंद कर दिया। कांग्रेस कार्यकारिणी ने 1 अगस्त 1930 को बम्बई की अपनी बैठक में bihar की जनता को चौकीदारी करबंदी अभियान शुरू करने पर बधाई दी थी। 12 अगस्त 1930 को श्रीमती चंद्रावती देवी ने गया में एक सभा में भाषण करते हुए चौकीदारी टैक्स नहीं देने पर बल दिया था। श्रीमती चंद्रावती देवी जी ने।
मई 1930 में पटना में सर अली इमाम की अध्यक्षता में एक स्वदेशी लीग की स्थापना की गई। स्वदेशी लीग में सच्चिदानंद सिन्हा एवं के बी दत्त को उपाध्यक्ष और हसन इमाम को मुख्य सचिव एवं बलदेव सहाय को संयुक्त सचिव बनाया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ करते समय गांधी जी ने भारत की महिलाओं से विदेशी वस्त्र और नशीले पदार्थों के बहिष्कार संबंधी कार्य में भाग लेकर स्वतंत्रता आंदोलन में सहयोग देने की अपील की थी। पटना में विदेशी वस्त्र बहिष्कार की सफलता का मुख्य श्रेय अधिकांश महिलाओं को था, जिसमें प्रमुख थी श्रीमती हसन इमाम और श्रीमती विंध्यवासिनी देवी। महिलाओं में विदेशी वस्त्र के बहिष्कार में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान bihar में पहली बार दो महिलाएं राजनीतिक अभियोग में गिरफ्तार की गई थी। सविनय अवज्ञा के दौरान कौन थी वो दो महिलाएं? श्रीमती सरस्वती देवी जी थी और श्रीमती साधना देवी जी। इन दोनों पर राजनीतिक अभियोग लगाया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 14 दिसंबर 1930 को कारावास की अवधि पूरी करके हजारीबाग जेल से रिहा हुए थे। 5 मई 1931 को गांधी इरविन समझौता के अंतर्गत सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया गया तथा दूसरी बार यह आंदोलन 3 जनवरी 1932 को प्रारंभ हुआ था। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था जरा मुझे बता दो। 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दिए जाने के विरोध में पटना में 26 मार्च को पूरी तरह हड़ताल थी। 23 मार्च को फांसी हुई, 26 मार्च को पटना में हड़ताल रही और विरोध सभा में श्री कृष्ण सिंह और जगत नारायण लाल जी ने उग्र भाषण दिया था। श्री कृष्ण सिंह और जगत नारायण लाल जी ने इन भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु के फांसी के पश्चात। मुंगेर के गोगरी थाना में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान 14 महिलाओं को धरना देने और जुलूस निकालने के अपराध में गिरफ्तार किया गया था, जिसमें श्रीमती अनूप देवी, श्रीमती सुशीला देवी और श्रीमती सरस्वती देवी प्रमुख हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मुंगेर के तारापुर में क्रांतिकारियों द्वारा थाना भवन पर राष्ट्रीय झंडा फहराने का प्रयत्न 15 फरवरी 1932 को किया गया। यहाँ एकत्र लोगों पर पुलिस की गोली चलाने से 15 लोग मारे गए। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान छपरा में कारागार के कैदियों ने नंगी हड़ताल किया था। कहाँ पर? छपरा में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को 7 अप्रैल 1934 को 7 अप्रैल 1934 को स्थगित कर दिया था। महात्मा गांधी और कांग्रेस कार्यकारिणी के सदस्यों की रिहाई पर स्वाधीनता दिवस मनाया गया, जिसके तहत पटना में अनुग्रह नारायण सिंह जी ने झंडा फहराया था जब इन लोगों को जेल से छोड़ा गया तब। अगला है बापू की लाठी। इसमें एक छोटा सा कहानी दिया है, bihar समग्र कुछ नहीं है। आ, बापू के हाथ में जो लाठी रहती थी वो मुंगेर की लाठी होती थी, जिसमें पीतल का मूठ लगा होता था और इसको आग में पकाकर बनाई जाती थी।
ठीक, तो जब महात्मा गांधी bihar आए थे ना, घोरघट गांव पहुंचे थे, तो वहाँ पर उन्होंने लोगों को पूछा था, उन्होंने इस लाठी से पिटाई भी खाई थी अंग्रेज़ों के हाथों। अंग्रेज इस लाठी का खूब यूज करते थे आंदोलनकारियों को मारने के लिए, पूरे देश दुनिया में सब जगह। पाँच रुपये का गांधी जी का ऑटोग्राफ, इसमें क्या है, जब उन्नीस सौ चौंतीस का भूकंप आया तो bihar में गांधी जी जगह जगह पर लोगों की मदद करने के लिए घूम रहे थे। तो इसी दौरान वो सहरसा से बीहपुर होते हुए भागलपुर गए। इसके बाद दीप नारायण सिंह के घर ठहरे और तीन अप्रैल को भागलपुर के लाजपत पार्क में गांधी जी ने लोगों को संबोधित करते हुए राहत कार्य में सहयोग लेने के लिए और भूकंप पीड़ितों को मदद के लिए अपील की। सभा के दौरान कांग्रेस के कार्यकर्ता जो थे लोगों से चंदा मांग रहे थे। फिर गांधी जी ने क्या बोला कि जो भी आदमी ऑटोग्राफ लेना चाहते हो, गांधी जी का ऑटोग्राफ गए मांगने के लिए लोग, तो उन्होंने बोला ऑटोग्राफ देंगे लेकिन पाँच रुपया में एक ऑटोग्राफ मिलेगा। तो बहुत सारे लोग पाँच पाँच रुपये देकर गांधी जी का ऑटोग्राफ लेने चले गए। तो फिर इस पैसे को उन्होंने वहाँ के भूकंप पीड़ितों की मदद में लगा दी। भागलपुर सबसे ज़्यादा प्रभावित जिलों में से एक था उन्नीस सौ चौंतीस के भूकंप में। तो गांधी जी आ, भारत के पहले सेलिब्रिटी थे। पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ चौंतीस को उत्तर bihar में भीषण भूकंप आया, जिसमें बीस हज़ार से अधिक लोग मारे गए। भूकंप पीड़ितों की सहायता के लिए bihar केंद्रीय रिलीफ कमेटी नामक एक गैर सरकारी संस्था की स्थापना हुई, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और सचिव बलदेव प्रसाद थे। Bihar केंद्रीय रिलीफ कमेटी की स्थापना हुई उन्नीस सौ चौंतीस में। ग्यारह मार्च उन्नीस सौ तीस चौंतीस को गांधी जी bihar यात्रा पहुंचे और उत्तर bihar के हर जिला कौन कौन सा, मोतिहारी, छपरा, सोनपुर, मुजफ्फरपुर, मधुबनी, दरभंगा, भागलपुर, मुंगेर आदि स्थानों पर गए और लोगों के भूकंप पीड़ितों की सहायता की अपील की। लगभग उत्तर bihar के सारे जिले गए, वैसे सब तक नहीं गए। और दक्षिण में कहाँ कहाँ गए, भागलपुर और मुंगेर। ये सब प्रभावित जिले थे जो भूकंप से सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए थे। गांधी जी का bihar में हरिजन यात्रा उन्नीस सौ चौंतीस में दो बार हुआ। गांधी जी की उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी की bihar यात्रा मानवीय कार्य और सामाजिक सुधार के अतिरिक्त राजनीतिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण था। कांग्रेस समाजवादी पार्टी, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं इससे। समाजवादियों का एक सम्मेलन आचार्य नरेंद्र देव की अध्यक्षता में सत्रह मई उन्नीस सौ चौंतीस को बम्बई में हुआ। यहीं पर आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी, अशोक मेहता के प्रयत्नों से कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया गया। उन्नीस सौ चौंतीस में ही कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का प्रथम अधिवेशन पटना में हुआ। इसके अध्यक्षता आचार्य नरेंद्र देव, सचिव जयप्रकाश नारायण थे। फिर से इनका नाम पढ़ देता हूं मैं। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का उन्नीस सौ चौंतीस में प्रथम अधिवेशन पटना में हुआ। इसके अध्यक्ष आचार्य नरेंद्र देव और सचिव जयप्रकाश नारायण थे। पूछ चुका है ये क्वेश्चन, फिर से पूछ सकता है, रिपीट बहुत करता है bpsc.
कांग्रेस समाजवादी पार्टी के पूर्व ही 1931 में गंगा शरण सिंह, राम वृक्ष बेनीपुरी जी कवि भी हैं ये, रामानंद मिश्रा आदि ने bihar सोशलिस्ट पार्टी के नामक संगठन की स्थापना कर दी थी। देखो, bihar सोशलिस्ट पार्टी तो 1931 के आसपास इसकी स्थापना कर दी थी इन्होंने। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना 1934 में हुई है। इसके प्रमुख सदस्यों में योगेंद्र शुक्ल, अब्दुल बारी, कर्पूरी ठाकुर, सावन सिंह आदि थे। इसका तालमेल कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से रहा और कांग्रेस को समाजवादी विचारों को अपनाने के लिए प्रेरित करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही। bihar विधानसभा चुनाव उन्नीस सौ सैंतीस। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा भारतीयों को प्रांतीय शासन प्रबंध का अधिकार दिया गया। परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में प्रांतीय विधानसभाओं के चुनाव हुए। कांग्रेस को संयुक्त प्रांत मद्रास, कौन कौन सी जगह? संयुक्त प्रांत मद्रास, मध्य प्रदेश, बरार, उड़ीसा, bihar से पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ। bihar में एक सौ उनतीस निर्वाचन मंडल क्षेत्र बनाए गए। इसमें सत्तर आम निर्वाचन मंडल था, उनचालीस मुसलमानों के लिए सुरक्षित था, चार महिलाओं के लिए, एक एंग्लो इंडियन के लिए, दो यूरोपीय और तेरह विशेष निर्वाचन मंडल था। इस चुनाव में bihar में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ। कुल एक सौ बावन सीटों में से एक सौ बावन में से एक सौ सात पर कांग्रेस जीती थी। कांग्रेस ने चुनाव लड़ा और अंठानवे सीटों पर जीता। एक सौ सात पर वो चुनाव लड़ी कांग्रेस, एक सौ बावन सीट थे, एक सौ सात पर चुनाव लड़ी और जीती कितनी? अट्ठानवे। उसके प्रत्याशी विजयी हुए। एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस को मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में bihar में पहली भारतीय मंत्रिमंडल बना। कांग्रेस इस अंतरिम मंत्रिमंडल का विरोध किया कांग्रेस ने। एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस को मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में bihar में पहला भारतीय मंत्रिमंडल बना। कांग्रेस ने इस अंतरिम मंत्रिमंडल का विरोध किया था। अगला है, इसी बीच भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने आश्वासन दिया कि मंत्रियों के कार्य में गवर्नर हस्तक्षेप नहीं करेंगे। मोहम्मद यूनुस के अंतरिम मंत्रिमंडल से त्यागपत्र देने के बाद 20 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में कांग्रेस ने मंत्रिमंडल का गठन किया। किनके नेतृत्व में? श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में उन्नीस सौ सैंतीस में, जब मोहम्मद यूनुस के अंतरिम मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया तब। श्री रामदयालु सिंह, प्रोफेसर अब्दुल बारी विधानसभा का अध्यक्ष कौन बने? श्री रामदयालु सिंह। और प्रोफेसर अब्दुल बारी क्या बनेंगे? विधानसभा के उपाध्यक्ष। विधानसभा बन गया ना, विधानसभा में कांग्रेस आ गई। अब उसके अध्यक्ष कौन बने? तो श्री रामदयालु सिंह अध्यक्ष बने और प्रोफेसर अब्दुल बारी उपाध्यक्ष बने। राजनीतिक बंदियों की रिहाई के प्रश्न पर bihar मंत्रिमंडल ने 15 फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस को त्यागपत्र दे दिया। बाद में 26 फरवरी को bihar के प्रधानमंत्री, उस समय मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री कहा जाता था, क्योंकि अंग्रेज मानते थे कि हर एक प्रांत अलग-अलग है bihar भारत का, तो मुख्यमंत्री का पद तो उतना ही होता था, शक्ति उतनी, लेकिन उसका नाम दिया गया था प्रधानमंत्री का।
अगर पता हो आप लोगों को थोड़ा सा, अगर स्वतंत्रता के बाद का इतिहास पढ़ा होगा तो 1965 के से पहले कश्मीर के मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री कहा जाता था। मतलब एक देश में दो प्रधानमंत्री होते थे हमारे, और कश्मीर के राज्यपाल को राष्ट्रपति। कश्मीर अपना जम्मू कश्मीर से कुछ सदस्य यूएन में भी भेजते थे, जिसको ख़त्म कर दिया गया था बाद में। चलो आगे बढ़ते हैं। श्री कृष्ण सिंह और गवर्नर के बीच वार्ता से राजनीतिक बंदियों की समस्या सुलझ जाने के बाद मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र देकर वापस, त्यागपत्र वापस लेकर पुनः अपना काम कर लिया। जो राजनीतिक बंदी को लेकर इन्होंने त्यागपत्र दिया था वो मामला सुलझ गया और फिर से ये सरकार बना लिया इन्होंने। सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस में, सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध का आरंभ होने पर भारत के तात्कालिक वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने भारतीय विधानमंडल की सहमति के बिना भारत को युद्ध में शामिल कर दिया। अब क्या होगा? इस विरोध में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने पूरे देश में ही त्यागपत्र दे दिया था। मुस्लिम लीग ने 22 दिसंबर को जब कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दिया तो मुस्लिम लीग चूंकि इनके विरोधी थी तो उसने भारत को, भारत में मुक्ति दिवस मनाया कि चलो भाई हमें कांग्रेस से मुक्ति मिल गई, उसने ऐसा मनाया था। आज कौन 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 भारत को कांग्रेस मुक्त बनाना चाहता है? अगला है bihar मंत्रिमंडल के प्रमुख सुधारात्मक कार्य। कश्तकारी व्यवस्था के तहत किसानों के राहत हेतु bihar टेनेंसी अमेंडमेंट एक्ट पारित हुआ। स्वायत्तशासी संस्थाओं को अपने भवनों पर राष्ट्रीय झंडा फहराने की अनुमति दी गई। अखबारों से जमानत मांगने की प्रथा एवं संघों पर से प्रतिबंध की समाप्ति की गई। श्रमिकों के जीवन कार्य की स्थितियों की जांच के लिए राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में श्रम जांच समिति का गठन हुआ। मतलब हम अपने तरीके से काम करने लग गए। bihar में जो मंत्रिमंडल बना वो अब काम करना शुरू कर दिया उसने। शैक्षणिक सुधार हेतु के टी शाह की अध्यक्षता में शिक्षा पुनर्गठन समिति का गठन हुआ। मौलाना अबुल कलाम जी की अध्यक्षता में हिंदुस्तानी समिति का गठन हुआ। bihar मुस्लिम लीग अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस के अंत मोहम्मद जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना bihar यात्रा पर आए। इनके प्रयत्नों से यूनाइटेड मुस्लिम लीग और अहरार पार्टी मुस्लिम लीग में विलय हो गया। लेकिन विधानमंडल के सबसे बड़े मुस्लिम संगठन bihar इंडिपेंडेंट पार्टी, ये मुस्लिम संगठन था, के साथ जिन्ना की वार्ताएं असफल हो गई। एक जनवरी 1938 को bihar आए और गया में मुसलमानों की एक बड़ी सभा को संबोधित किया। एक जिन्ना फिर से bihar आए एक जनवरी 1938 को, पहले सैंतीस में आए अक्टूबर में, फिर अड़तीस के जनवरी में आ गए। मुस्लिम लीग द्वारा bihar मंत्रिमंडल की कठोर शब्दों में आलोचना की गई तथा स्थानीय संस्थाओं में भी पृथक निर्वाचन प्रणाली की मांग की गई। बांग्लादेश, जब पाकिस्तान का और भारत का विभाजन हुआ तो बांग्लादेश की तरफ जब पलायन हुआ उसमें सबसे ज़्यादा पलायन करने वाले दो जगह के मुसलमान थे, एक तो बंगाल और दूसरा bihar. यहाँ से सबसे ज़्यादा मुसलमान पलायित होके कहाँ गए थे? बांग्लादेश गए थे। पाकिस्तान कम गए थे इधर।
तो मुस्लिम लीग द्वारा bihar मंत्रिमंडल कठोर शब्दों में कठोर शब्दों में आलोचना की गई तथा स्थानीय संस्थाओं में भी पृथक निर्वाचन प्रणाली की मांग की गई। स्थानीय संस्थाओं में पृथक निर्वाचन पृथक निर्वाचन प्रणाली क्या होती थी कि मुसलमान आदमी नेता बनेगा, ये नेता हो गया, और इसके वोटर सिर्फ और सिर्फ मुसलमान ही होंगे। मतलब हर धर्म के लोग अपने अपने नेताओं को चुनेंगे। ये भारत के विभाजन का आधार बना था। 1909 के एक्ट द्वारा लाया गया था पृथक निर्वाचन प्रणाली को। मिंटो था जिसको भारत में सांप्रदायिकता का जनक कहा जाता है, उस समय गवर्नर। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का छब्बीसवां अधिवेशन मोहम्मद अली जिन्ना की अध्यक्षता में 26 दिसंबर उन्नीस सौ अड़तीस को पटना में शुरू हुआ। छब्बीसवां अधिवेशन। bihar में मुस्लिम लीग से अलग दो अन्य मुस्लिम संगठन भी कार्यरत थे। ये था जमायत उलेमा और मोमीन जमायत। ये दोनों bihar के मुस्लिम संगठन थे। bihar में व्यक्तिगत सत्याग्रह। bihar में 28 नवंबर 1940 को व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत हुई। श्री कृष्ण सिंह bihar के पहले सत्याग्रही थे और दूसरे सत, सत्याग्रही कौन थे? अनुग्रह नारायण सिंह दूसरे सत्याग्रही थे। पहले कौन थे? श्री कृष्ण सिंह। अनुग्रह नारायण सिंह को पटना सिटी में भाषण देने के लिए गिरफ्तार कर लिया गया। गौरी शंकर सिंह ने 4 दिसंबर 1940 को गया में और श्याम नारायण सिंह ने 9 दिसंबर 1940 को सिलाव नालंदा में सत्याग्रह किया था। bihar के अन्य क्षेत्र में भी लोगों ने व्यक्तिगत सत्याग्रह में भाग लिया। गया में कुछ महिलाएं भी सत्याग्रह करती हुई गिरफ्तार हुई, जिनमें प्रमुख थी प्रियंका देवी, जगत नारायण जगत रानी देवी, जानकी देवी आदि। bihar यंग मैन इंस्टीट्यूट में 20 दिसंबर 1936 को अखिल भारतीय छात्र दिवस राम वृक्ष बेनीपुरी जी की अध्यक्षता में मनाया गया। Young man institute. Mahatma Gandhi से मतभेद होने के बाद सुभाष बोस ने 3 मई 1940 को फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। इससे पहले त्रिपुरी कांग्रेस की घटना हुई थी, जिसमें अध्यक्ष बने थे ये सुभाष बोस। इस सिलसिले में बोस अगस्त माह में पटना आए और कुछ समीपवर्ती जिलों की यात्रा की। 18 फरवरी 1940 को मजदूरों की समस्या पर जमशेदपुर में दिए गए भाषण के लिए एनएसए भारतीय रक्षा कानून के अंतर्गत जयप्रकाश नारायण को गिरफ्तार करके छः माह की कड़ी कैद की सजा दी गई। एनएसए किन किन लोगों पर लगा है? जयप्रकाश नारायण, गांधी जी और पता नहीं बहुत सारे और भी नेता हैं। bihar से प्रकाशित समाचार पत्र सर्च लाइट एवं इंडियन नेशन, सर्च लाइट और इंडियन नेशन ने जयप्रकाश नारायण की गिरफ्तारी को अनुचित कदम बताया था। 10 मार्च 1940 को सारे प्रांत में जयप्रकाश नारायण दिवस मनाया गया था। कब मनाया गया था? 10 मार्च 1940 को, 1940 के 10 मार्च को मनाया गया था। याद रखना ये डेट, जयप्रकाश नारायण से संबंधित हर साल एक आध क्वेश्चन टकराते हैं। पटना से प्रकाशित होने वाले अंग्रेजी अखबार अखबार कौन सा था? The Bihar Herald. The Bihar Herald है एक, पटना से प्रकाशित होती थी। एक है दक्कन हेराल्ड, दक्कन, ये दक्षिण भारत में बहुत ही प्रचलित अखबार है।
तो पटना से प्रकाशित होती थी द bihar हेराल्ड। bihar में फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता शीलभद्र याजी को छपरा में 16 मई 1940 को भारत रक्षा कानून के अंतर्गत आपत्तिजनक भाषण देने के अभियोग में गिरफ्तार कर लिया गया। ये फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता थे, सुभाष बोस के पार्टी थी वो। गांधी जी के निर्देश पर 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया। विनोबा भावे प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही थे पूरे देश के। 1941 में मुस्लिम लीग द्वारा 23 मार्च को पाकिस्तान दिवस, हिंदू महासभा द्वारा 27 को पाकिस्तान विरोधी दिवस मनाया गया। 23 मार्च को उन्होंने क्या मनाया? पाकिस्तान दिवस, और 27 अप्रैल को पाकिस्तान विरोध दिवस मनाया इन लोगों ने। और इसके मनाने के कारण bihar शरीफ में भयानक सांप्रदायिक दंगा हुआ। हिंदू महासभा ने 27 अप्रैल को जब पाकिस्तान विरोधी दिवस मनाया तो bihar शरीफ में बहुत भयानक दंगा हुआ था। bihar शरीफ के सांप्रदायिक दंगों पर गांधी जी ने शांति का अपील करते हुए कहा कि अभी bihar ही ऐसा प्रांत है जो हमें रास्ता दिखा सकता है एवं हमारे लिए उदाहरण बन सकता है। अगला है भारत छोड़ो आंदोलन में bihar का योगदान। भारत छोड़ो आंदोलन ये सबसे प्रमुख आंदोलनों में से एक है, 1942 में हुआ था। अब इसमें bihar का क्या-क्या योगदान है इसको हम पढ़ लेते हैं। अखिल भारतीय कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन में ग्वालिया टैंक सभा में भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पास किया गया, जिसमें गांधी जी द्वारा करो या मरो का नारा दिया गया। इस प्रस्ताव को अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ने 8 अगस्त 1942 को स्वीकार कर लिया गया। ये नारा जो है ना, करो या मरो, इस पर आधारित कम से कम 6 से 7 बार क्वेश्चन पूछा है bpsc ने, रिपीट करके। जैसे सत्रह सोलह में पूछा, सत्रह में पूछा, उदाहरण दे रहा हूँ, सोलह सत्रह में पूछा है कि नहीं मुझे नहीं याद है। इस प्रस्ताव को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने 8 अगस्त 1942 को स्वीकार किया, लेकिन प्रस्ताव पारित होने से पूर्व ही इस आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाने वाले प्रमुख नेता नारायण सिंह, सुखलाल सिंह को हजारीबाग में गिरफ्तार कर लिया गया। इस आंदोलन की खासियत क्या थी bihar, भारत छोड़ो आंदोलन की, कि इसके सारे नेता जेल में थे, फिर भी ये जनता द्वारा संचालित आंदोलन था। इस पूरे आंदोलन को सिर्फ और सिर्फ लोगों ने चलाया। bihar के प्रमुख नेता राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह बाबू, श्री कृष्ण सिंह, मथुरा बाबू इत्यादि को 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार कर लिया गया। 11 अगस्त 1942 को अंग्रेज भारत छोड़ो, झंडा ऊंचा रहे हमारा, भारत माता की जय, वंदे मातरम, हम सचिवालय पर झंडा फहराएंगे जैसे ओजस्वी नारों के साथ छात्रों के एक जुलूस ने पटना में सचिवालय भवन के पूर्वी गेट पर राष्ट्रीय ध्वज फहराना शुरू कर दिया।
इससे वहां के तात्कालिक अंग्रेज जिलाधिकारी डब्ल्यू जी आर्चर, इनका नाम याद कर लो इस महोदय का, डब्ल्यू जी आर्चर ने बौखलाहट में निहत्थे छात्रों पर अंधाधुंध गोलियां चलवा दी, जिससे सात नौजवान छात्र वहीं पर झंडा थामे एक एक कर शहीद हो गए। लेकिन आठवां छात्र रामकृष्ण सिंह, छात्र पटना कॉलेज मोकामावासी था, ये अंग्रेजों की आंखों में धूल झोंक कर ब्रितानी झंडा यूनियन जैक को उतार कर भारतीय झंडा फहराने में कामयाब हो गया। आठवां छात्र जो था, साढ़े सात तो मर गए, लेकिन आठवें ने झंडा फहरा ही दिया वहां पर सचिवालय पर। रामकृष्ण सिंह नाम था इसका। सचिवालय गोलीकांड के समय भारतीय अफसर उदित नारायण पांडे एसडीओ और विशंभर चौधरी डिप्टी कलेक्टर थे। सचिवालय सुरक्षा की जिम्मेदारी भारतीय बंदूकधारी गोरखा पुलिस को सौंपी गई थी। सचिवालय कांड के बाद दो दिन तक पटना बंद रहा था। डुमराव, गया, सिवान, कटिहार थाना पर झंडा लगाने की कोशिश में क्रमशः कपिल मुनि, श्याम बिहारी लाल, फुलेना प्रसाद और श्रीवास्तव, फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव और ध्रुव कुमार को पुलिस की गोलियों का शिकार होना पड़ा था। यानी कि ध्रुव कुमार कटिहार में, फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव सिवान में, उसके बाद से श्याम बिहारी लाल जी गया में और कपिल मुनि डुमराव में शहीद हुए थे। भारत छोड़ो आंदोलन bihar के गया, भागलपुर, सारण, पूर्णिया, शाहबाद, मुजफ्फरपुर और चंपारण स्वतः स्फूर्त जन विद्रोह के मुख्य केंद्र थे। लोग ही विद्रोह कर रहे थे, कोई नेता नहीं। 9 अगस्त को राजेंद्र प्रसाद को पटना में गिरफ्तार कर लिया गया और बांकीपुर जेल ले जाया गया। उस दिन पटना में फूलन प्रसाद वर्मा और मथुरा प्रसाद को गिरफ्तार कर लिया गया, बांकीपुर जेल ले जाया गया। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान राजेंद्र प्रसाद को ये क्वेश्चन पूछ चुका है ये। 8 अगस्त की सुबह डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह अपने गांव मोरे से पटना आते समय गिरफ्तार कर लिए गए। जब वो गांव से आ रहे थे तो उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। ग्यारह अगस्त, दस अगस्त की सुबह, दस अगस्त की सुबह में श्री कृष्ण सिंह जी को गिरफ्तार किया गया था। 10 अगस्त को, 11 अगस्त को अनुग्रह नारायण सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया। दोनों को बांकीपुर जेल में ही रखा गया। श्री बलदेव सहाय ने सरकारी नीति के विरोध में महाधिवक्ता एडवोकेट जनरल के पद से त्यागपत्र दे दिया। सचिवालय गोलीकांड के विरोध में 12 अगस्त को पटना में पूर्ण हड़ताल रही। उस दिन bihar प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष महामाया प्रसाद सिन्हा को पटना railway स्टेशन पर गिरफ्तार कर लिया गया। सारे नेता गिरफ्तार। अब देखते हैं bihar के, bihar में नमक आंदोलन के कौन-कौन से ये, आ, वो हैं नेतृत्वकर्ता। नमक आंदोलन का है ये याद रखना। चंपारण में विपिन बिहारी वर्मा, बरेजा में गिरीश तिवारी, गोरिया कोठी में चंद्रिका सिंह, हाजीपुर में भरत मिश्र, पटना में अंबिका कांत सिंह, मुंगेर में श्री कृष्ण सिंह जी, लखीसराय में नंद कुमार सिंह, दरभंगा में सत्यनारायण सिंह।
सचिवालय गोलीकांड के दिन कांग्रेस मैदान में जगत नारायण लाल की अध्यक्षता में आयोजित सभा में संचार सुविधाओं को ठप करके सरकारी कार्यों को शिथिल करने का प्रस्ताव पारित हुआ था। पटना सचिवालय गोलीकांड में सात शहीद, जिनके नाम दिया है और किस क्लास के छात्र थे, किस वर्ग में पढ़ते थे वो। रामानंद सिंह ग्यारहवीं के छात्र था, शहादत नगर पटना के निवासी थे। राम गोविंद सिंह दशरथा पटना के निवासी ग्यारहवीं के ही थे। ये सभी ग्यारहवीं के थे, एक स्नातक और एक नौवीं का छात्र था। उमाकांत प्रसाद सिंह नरेंद्रपुर सारण का था, राजेंद्र सिंह बनवारी चक्र सारण का था, सतीश प्रसाद झा खरहरा भागलपुर के थे ये, जगपति कुमार स्नातक खरटी ओबरा औरंगाबाद के थे, खराटी का। देवी प्रसाद चौधरी जमालपुर सिलहट असम के थे, तो एक असम के भी थे। महिलाओं ने जुलूस निकाल के कांग्रेस मैदान में भगवती देवी राजेंद्र प्रसाद की बहन की अध्यक्षता में एक सभा आयोजित की और इस सभा में सुंदरी देवी शंभुशरण वर्मा की पत्नी एवं रामप्यारी देवी जगत नारायण लाल की पत्नी के वकीलों से वकालत छोड़ने का अनुरोध किया। विक्रम के नौ लाख सिंह को भी आठ अगस्त को, दस अगस्त को रात को फांसी सॉरी गिरफ्तार कर लिया गया, मैंने गलती से पढ़ दिया। चंपारण के गोविंदगंज थाना में ऋषि दल के अंतर्गत लगभग एक महीने तक जनता राज्य बना रहा। इसका गठन करने में श्री रामाश्रय दुबे का प्रमुख हाथ था। 1942 के आंदोलन में दरभंगा महाराज ने न केवल सरकार को अपने सशस्त्र लोगों की सेवाएं देने से इनकार कर दिया, बल्कि गिरफ्तार लोगों की मदद भी की थी उन्होंने। दिसंबर 1942 में कांग्रेस समाजवादियों द्वारा स्वतंत्रता संग्राम मोर्चा शीर्षक से एक प्रलेख निकाला गया, जिसमें क्रांति को आगे बढ़ाते हुए एक समग्र शक्ति के रूप में मोर्चा संगठित करने पर बल दिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पटना से प्रकाशित सर्च लाइट और इंडियन नेशन और राष्ट्रवाणी का प्रकाशन नहीं हुआ था, रोक लगा दिया था सरकार ने। 12 अगस्त को सरकारी नीति के विरोध में डीएल नंद कायोलियर ने पटना बुद्ध समिति के सचिव पद से त्यागपत्र दे दिया था। पटना के फतेहपुर मल सलामी थाना में पैंसठ व्यक्तियों ने कुछ दिनों तक समानांतर प्रशासन चलाया था फतेहपुर में। bihar प्रांतीय कांग्रेस कमेटी का मुख्यालय अस्थायी तौर पर यहीं से काम करता था। 30 अगस्त 1942 को जगत नारायण लाल ने यहाँ एक सभा की और इसके कार्यकर्ताओं को शहीद संघ नाम दिया। bihar में प्रशासन को पंगु बनाने के उद्देश्य से सियाराम दल नामक गुप्त संगठन की गतिविधि 1943 से 44 जारी रही, उन्नीस सौ तैंतालीस चौवालीस तक जारी रही। अगस्त क्रांति का bihar के विभिन्न क्षेत्रों पर प्रभाव क्या पड़ा? भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति भी कहा जाता है। 8 अगस्त को शुरू हुआ था ये बम्बई से।
उन्नीस सौ बयालीस अगस्त क्रांति का चिंगारी संपूर्ण bihar में फूट पड़ा। सारण जिले में जगत जगलाल चौधरी ने थाने को जला दिया। चंपारण जिले में गोविंदपुर थाने में ऋषि जी महादेव प्रसाद, जगन्नाथ प्रसाद और ब्रह्मानंद तिवारी ने एक समानांतर सरकार बनाई। वे मुखबिरों को सजा देते थे। मुजफ्फरपुर जिले के मीनापुर थानेदारों को लोगों ने जिंदा जला दिया। बेलसंड थाने में गोली चली जिसमें जय मंगल सिंह, सुखदेव सिंह, भूपन सिंह, नौजाद नौजाद सिंह, बंसी ततमा, सरसात साहा शाह, सुंदर महरा, छठू शाह, बलदेव सुहरी तथा सुखू लोहार मारे गए थे बेलसंड थाने में। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किसानों के भारी विद्रोह के कारण सरकारी अधिकारियों ने सारण जिले को कुख्यात रूप से अपराधी घोषित कर दिया, पूरे जिले को ही। तेरह अगस्त को कटिहार थाने पर झंडा फहराते समय तेरह वर्षीय बालक ध्रुव कुमार को पुलिस ने झंडा फहराने के प्रयास में गोली मार दी। भागलपुर में अगस्त क्रांति का नेतृत्व छात्रों ने किया। यहाँ शिवधारी सिंह, सुखदेव चौधरी, कैलाश बिहारी लाल गिरफ्तार हुए। भागलपुर मुंगेर के ग्रामीण क्षेत्रों में अगरजीत पासवान के नेतृत्व में वुमुल आंदोलन चलाया गया। ठीक है, ये तुमुल आंदोलन है, तुमुल नहीं वुमुल है, सॉरी तुमुल है, तुमुल, तुमुल आंदोलन चलाया गया था अगरजीत पासवान जी के अध्यक्षता में, नेतृत्व में। तेरह अगस्त को हजारीबाग के सरस्वती देवी तथा एक अन्य महिला को भागलपुर सेंट्रल जेल ले जाया गया। सेंट्रल जेल ले जाया जा रहा था। उन्हें नाथनगर में एक भीड़ ने पुलिस के हाथों से छुड़ा लिया। सरस्वती देवी ने लाजपत पार्क में क्रांतिकारी भाषण दिया। दरभंगा में कुलानंद वैदिक और संघवारा में कर्पूरी ठाकुर ने संचार व्यवस्था को ठप करने का काम किया। अगस्त क्रांति के दौरान गिरफ्तार नेता राजेंद्र प्रसाद को बांकीपुर जेल में रखा गया। श्री कृष्ण सिंह जी को बांकीपुर में, अनुग्रह नारायण सिंह जी को बांकीपुर जेल में रखा गया। जयप्रकाश नारायण को हजारीबाग जेल में, योगेंद्र शुक्ल को बक्सर जेल में रखा गया था। अगला है bihar में भूमिगत संगठन। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान bihar में गुप्त क्रांतिकारी गतिविधियां चलाई गई थी। उनतीस अक्टूबर को गया के एक औषधालय में पुलिस को बम बनाने का सामान मिला था। कहाँ पर? गया में। चौदह नवंबर उन्नीस सौ बयालीस को एक प्रमुख फरार समाजवादी नरसिंह नारायण आज़ाद को गया में पकड़ लिया गया। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गिरफ्तार लोकनायक जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से नौ नवंबर उन्नीस सौ बयालीस को रामानंद सिंह, योगेंद्र शुक्ल, सूरज नारायण सिंह, गुलाब चंद्र गुप्त और शालिग्राम सिंह के साथ भागने में सफल रहे। जेल फरारी घटना में शामिल रहने के संदेह में राम नारायण सिंह, कृष्ण बल्लभ सहाय और सुखलाल सिंह को गिरफ्तार कर भागलपुर जेल भेज दिया गया। हजारीबाग जेल से फरार योगेंद्र शुक्ल को बाद में चार दिसंबर उन्नीस सौ बयालीस को करनौती के बाल गोविंद सिंह के साथ मुजफ्फरपुर में गिरफ्तार कर लिया गया।
सात दिसंबर को योगेंद्र शुक्ल पटना लाए गए। उन्हें बक्सर जेल भेज दिया गया। जेल से भागने के बाद जयप्रकाश नारायण के साथ रामानंद मिश्र और शालिग्राम सिंह अच्युत पटवर्धन की बहन विजया के साथ कलकत्ता चले गए। वहाँ से उन्होंने सूरज नारायण सिंह और विजया के साथ नेपाल तराई के जंगली इलाकों में छापामार युद्ध का प्रशिक्षण देने के लिए शिविर स्थापित किया। आज़ाद दस्ता। मार्च 1943 में आज़ाद दस्ता के अखिल भारतीय केंद्र और bihar प्रांतीय कार्यालय का गठन जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में नेपाल में किया गया। आज़ाद दस्ता का संचालन नेपाल में कोसी नदी के दल कसे के टापू नामक स्थान से किया गया था। ये थोड़ा ब्लर हो गया है, रुको मैं इसको देख लेता हूँ। इसका नाम है दलकारो। दलकारो टापू कोसी नदी में है। छोटा सा कोई जगह होगा मिट्टी का बीच में जिसके चारों तरफ नदियां बहती होंगी। इस समय तक श्यामनंदन सिंह के साथ डॉक्टर राम मनोहर लोहिया भी नेपाल पहुंच गए। राम मनोहर लोहिया भी कहाँ पहुंच गए? नेपाल पहुंच गए। डॉक्टर लोहिया संचार एवं प्रचार विभाग का निर्देशन करते थे। आज़ाद दस्ता के मुख्य प्रशिक्षक सरदार नित्यानंद सिंह थे और bihar के लिए श्री सूरज नारायण सिंह के अधीन एक स्वतंत्र परिषद स्थापित की गई थी। सरदार नित्यानंद सिंह सोनबरसा में पुलिस की गोलियों से शहीद हुए। मई 1943 में जयप्रकाश नारायण, डॉक्टर लोहिया, श्यामनंदन सिंह, कीर्तन कार्तिक प्रसाद सिंह, ब्रज किशोर सिंह, श्याम सुंदर और वैद्यनाथ झा को अचानक नेपाल सरकार द्वारा गिरफ्तार करके हनुमान नगर जेल में रखा गया। नेपाल सरकार अंग्रेजों की सहयोगी सरकार थी। सरदार नित्यानंद सिंह और सूरज नारायण के नेतृत्व में क्रांतिकारियों का एक जत्था हनुमान नगर जेल से जयप्रकाश नारायण और कुछ अन्य बंदियों को छुड़ा लिया था। इनको वहां से नेपाल के जेल से भगा लिया इन दोनों ने। 18 दिसंबर 1943 को जयप्रकाश नारायण पुनः मुगलपुरा में गिरफ्तार कर लिए गए। 1943 ईस्वी के अंत तक आज़ाद दस्ता सक्रिय रहा, परंतु इस आंदोलन के प्रमुख नेताओं की गिरफ्तारी के बाद यह विफल हो गया। श्रीमती कृपलानी की गिरफ्तारी पटना में 28 अप्रैल उन्नीस सौ चौवालीस को हुई। 15 जून 1945 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही बांकीपुर जेल से रिहा कर दिए गए। फरवरी 1946 में जयप्रकाश नारायण के रिहाई के प्रश्न पर दबाव बनाने के उद्देश्य से जयप्रकाश नारायण दिवस मनाया गया। मार्च 1946 में संपन्न bihar सॉरी विधानसभा चुनाव में, bihar नहीं, विधानसभा चुनाव में एक सौ बावन सीटों में से कांग्रेस अड़सठ, मुस्लिम लीग चौंतीस निर्वाचित हुए, चौंतीस सीटों पर। मतलब कि मुस्लिम लीग की भी पकड़ थोड़ी बहुत बन गई bihar के विधानसभा चुनाव में, bihar का जो क्षेत्र में हुआ था।
24 मार्च 1946 को ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्य पैथिक लॉरेंस, स्टैनफोर्ड क्रिप्स और ए वी अलेक्जेंडर के कैबिनेट मिशन ने नया संविधान बनाने और अंतरिम सरकार के गठन की संस्तुति की। कांग्रेस ने कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार कर लिया, पर अंतरिम सरकार की योजना का मुस्लिम लीग ने विरोध किया। 30 मार्च 1946 को श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में bihar में दूसरा कांग्रेसी मंत्रिमंडल बना। जून 1946 में संपन्न संविधान सभा के चुनाव में कांग्रेस को दो सौ छियानवे सीटों में से 111 पर विजय मिली। कांग्रेस की इस जीत के बाद मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान प्राप्त करने के लिए 16 अगस्त 1946 को दिन भर में दिन को देश भर में प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के रूप में मनाया, यानी कि दंगा हुआ पूरे देश में। उस दिन कलकत्ता में भयंकर सांप्रदायिक दंगे शुरू हो गए। इसका दुखद अंत पूर्वी बंगाल में ढाका, नोआखली, त्रिपुरा जिले में हिंदुओं की बड़ी पैमाने पर हत्या और लूटपाट के साथ हुआ। bihar और बंगाल में सर्वाधिक दंगे हुए थे। पंजाब में पूर्वी बंगाल की प्रतिक्रिया bihar में भी हुई। 1946 के अंत में प्रांत के कई स्थानों पर सांप्रदायिक दंगे भड़क उठे। इस सांप्रदायिक दंगों का व्यापक प्रभाव छपरा, पटना, bihar शरीफ, जहानाबाद, बांका आदि शहरों पर हुआ। मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में सांप्रदायिक दंगों के बाद bihar में शांति सद्भावना का संदेश देने के उद्देश्य से गांधी जी आए थे। मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में गांधी जी फिर से bihar आए दंगों को शांत कराने के लिए। 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को स्वतंत्र भारत के संविधान निर्माण के लिए संविधान सभा की प्रथम बैठक bihar के सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में संपन्न हुई। बाद में संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बन गए। तो अस्थायी अध्यक्ष भी bihar से थे सच्चिदानंद सिन्हा जी और अस्थायी अध्यक्ष भी bihar से थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद bihar में प्रथम स्वतंत्रता दिवस बड़े उत्साह से मनाया गया था। जयराम दौलत राम bihar के प्रथम राज्यपाल और श्री कृष्ण सिंह bihar के प्रथम मुख्यमंत्री बने और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पदभार ग्रहण किया था उन्होंने। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को उस दिन राज्यपाल ने 1942 के क्रांति में पटना सचिवालय गोलीकांड में शहीद छात्रों की स्मृति में पटना में बनाए जाने वाले शहीद स्मारक की आधारशिला भी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ही रखी गई थी। 30 जनवरी 1948 को पटना गांधी मैदान का थोड़ा सा इतिहास है ये। जब गोडसे ने गांधी जी को गोली मार दिया था बिरला हाउस में गांधी जी की हत्या कर दी गई। इससे गांधी जी के प्रति पूरे bihar में शोक की लहर फैल गई। उसी वर्ष गांधी जी के सम्मान में 15 अगस्त उन्नीस सौ अड़तालीस को स्वतंत्रता की पहली वर्षगांठ के समारोह के लिए bihar सरकार ने शासकीय आदेश में छपे आधिकारिक निमंत्रण पत्रों में पहली बार गांधी मैदान का नाम का इस्तेमाल किया था। पटना प्रशासन द्वारा जारी किए गए निमंत्रण पत्र में लिखा गया कि जिलाधिकारी पटना आग्रह करते हैं कि दीवान बहादुर राधा कृष्ण जलान 15 अगस्त रविवार सुबह 9 बजे गांधी मैदान बांकीपुर में उपस्थित होकर अनुग्रहित करें। जब bihar के माननीय राज्यपाल स्वतंत्रता दिवस की पहली वर्षगांठ के अवसर पर ध्वजारोहण किया था उन्होंने और सेना पुलिस होमगार्ड के परेड का सलामी लिया था। अभिलेखीय दस्तावेज के अनुसार अंडाकार मैदान के आकार के इस मैदान को अब गांधी मैदान के नाम से जाना जाएगा। यह मैदान आज़ादी के बाद भारत बाद से राज्य में स्वतंत्रता दिवस समारोह का मुख्य स्थल है। पहले इसे बांकीपुर मैदान या पटना लॉन कहा जाता था। यह स्मरणीय है कि स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गांधी जी ने इस मैदान में कई बार सभा और सम्मेलन किया था। तो modern history में अब अगला है कि स्वतंत्र आंदोलन में bihar की महिलाओं का योगदान, अब हम इसको पढ़ेंगे। तो सबसे पहला इसमें कि सन 1917 में bihar में महात्मा गांधी के पदार्पण के साथ ही आंदोलन में महिलाओं का झुकाव बढ़ गया। गांधी जी का बहुत बड़ा योगदान था कि सामान्य भारतीय जो हैं, सामान्य भारतीय, उनको इन्होंने आंदोलन से जोड़ दिया, तभी उनका आंदोलन इतना बड़ा दिखता था। महिलाओं को उसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा जोड़ा आंदोलन में। सरला देवी ने उन्नीस सौ इक्कीस में प्रिंस ऑफ वेल्स के भारत आगमन के दौरान होने वाले समारोह के बहिष्कार आंदोलन का नेतृत्व किया था। सरला देवी ने प्रिंस ऑफ वेल्स का विरोध किया था भारत आने पर। 1921 ईस्वी में देशबंधु कोष के लिए जब गांधी जी ने bihar का भ्रमण किया तो यहाँ की महिलाओं ने अपने आभूषण तक को दान में दे दिया उन्होंने उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। इस कार्य महात्मा गांधी के साथ श्रीमती प्रभावती देवी, जयप्रकाश नारायण जी की पत्नी जो थी, ने महत्वपूर्ण योगदान दिया था। ये गांधी जी को अपना गुरु मानती थी जयप्रकाश नारायण जी की पत्नी। सन 1930 के नमक आंदोलन में भी bihar के आंदोलन ने बड़े जोश खरोश के साथ भाग लिया। bihar के महिलाओं ने भाग लिया। श्रीमती शैलबाला राय के ओजस्वी भाषण से प्रभावित होकर संथाल परगना की महिलाओं ने नमक कानून को भंग किया था। शैलबाला, शैलबाला राय कहाँ पर? संथाल परगना, भागलपुर और बंगाल और bihar का जो इलाका है, राजमहल के इलाका आसपास का। हजारीबाग के श्रीमती सरस्वती देवी, श्रीमती साधना देवी को नमक कानून के उल्लंघन के लिए छह माह की सजा मिली थी। पटना में श्रीमती हसन इमाम और श्रीमती विंध्यवासिनी देवी जी के नेतृत्व में महिलाओं ने विदेशी वस्त्रों की दुकान के सामने धरना प्रदर्शन को सफल बनाया था। 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने के आरोप में पटना में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की पत्नी राजवंशी देवी तथा चंद्रावती देवी सहित सात महिलाओं को गिरफ्तार किया गया, जिसमें राजवंशी देवी तथा चंद्रावती देवी को डेढ़ वर्ष कारावास की सजा दी गई थी। 9 अगस्त 1942 को पटना में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बहन श्रीमती भगवती देवी के नेतृत्व में महिलाओं का एक विशाल जुलूस निकाला गया था। हजारीबाग में महिलाओं के, मतलब राजेंद्र प्रसाद जी पूरा सपरिवार आंदोलन में थे। हजारीबाग में महिलाओं का नेतृत्व श्रीमती सरस्वती देवी कर रही थी, जिन्हें गिरफ्तार भी किया गया था। लेकिन जब सरस्वती देवी जी को हजारीबाग से भागलपुर ले जाया जा रहा था तो विद्यार्थियों की जत्था ने धावा बोलकर उनको छुड़ा लिया था। कुछ दिनों बाद उन्हें फिर से गिरफ्तार कर लिया गया।
छपरा में 19 अगस्त 1942 को हुई एक विशाल जनसभा की अध्यक्षता शांति देवी ने किया था। छपरा जिले के दिघवारा प्रखंड में तिरंगा झंडा फहराने के आरोप में मलखाचक के स्वर्गीय राम विनोद सिंह जी की पुत्री, दो पुत्रियां शारदा और सरस्वती को चौदह और ग्यारह वर्ष की सजा दी गई थी। संथाल परगना के हरिहर मिर्धा की पत्नी बिरजा देवी को पुलिस ने हत्या कर दी। बिरजा देवी की हत्या हो गई थी। गया जिले की प्यारी देवी को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया। वैशाली के ही श्रीमती बिंदा देवी, शहीद फुलेना प्रसाद जी की पत्नी तारा देवी, मुजफ्फरपुर की भवानी मेहरोत्रा, भागलपुर की रामस्वरूप देवी, कुमारी धतूरी देवी, जिरिया देवी, मुंगेर की संपतिया देवी जी और शाहबाद की फुई कुमारी, पटना की सुधा कुमारी शर्मा आदि महिलाओं ने अद्वितीय योगदान दिया था हमारे स्वतंत्रता आंदोलन में। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अनेक महिलाएं पुलिस की गोली से भी शहीद हुई। इनके नाम याद कर लेते हैं, जिनमें प्रमुख हैं छोरमारा गांव की श्रीमती बिराजी मधियाइन और शाहबाद के गांव के लसाढ़ी के शिव गोपाल दुसाद की पत्नी अकेला अकेली देवी, मुंगेर के रोहियार गांव की कुमारी धतूरी देवी आदि। इसके बाद है bihar भ्रमण पर आने वाले विदेशी यात्रियों का विवरण। इसका अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा क्योंकि इसमें मॉडर्न के नहीं है, ये प्राचीन मध्यकाल सबके हैं। तो modern history हमने bihar का पढ़ लिया bihar समग्र से। नेक्स्ट वीडियो में हम पहले bihar के जो मॉडर्न के क्वेश्चंस हैं मैं दिखा देता हूँ। ये क्वेश्चंस जो हैं इसको हम कंप्लीट करेंगे। 143 के करीब में क्वेश्चन है और फिर हम एंशिएंट के क्वेश्चन करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और शेयर करना, वीडियो को पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा। ठीक है, थैंक यू सो मच। अगले वीडियो हम geography करेंगे, bihar का history ख़त्म हो गया, geography करेंगे। एंशिएंट और मिडेवल मैंने करा दिया है। Thank you so much.